चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप परेशान हैं अपने बवासीर के मस्सों से, मस्से आपके किसी भी प्रकार के हो, चाहे खूनी वाले खूनी बवासीर के मस्से हों या फिर बादी वाली बवासीर के मस्से हों, दोनों प्रकार के मस्सों को ये होम रेमेडी जड़ से ख़त्म कर देगी। दोस्तों, ये जो नुस्खा है, ये नुस्खा जैसे कि आपके बवासीर के मस्से होते हैं, उनमें खुजली होती है, जलन पड़ती है और दर्द भी होता है। दर्द तो ये तुरंत ख़त्म कर देगा और जो खुजली है वो भी आप जैसे ही इस रेमेडी को लगाएंगे मस्सों पर, आपकी खुजली तुरंत ख़त्म हो जाएगी। आप जो सुबह फ्रेश होने जाते हैं उसमें भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप आराम से फ्रेश हो, हो लेंगे। क्योंकि जब फ्रेश होने जाते हैं तो बवासीर के मस्सों में बहुत तेज़ दर्द होता है, तो दोस्तों वो दर्द भी आपका चला जाएगा। बस आप विश्वास करके इस रेमेडी को ज़रूर यूज करना। ये रेमेडी बिल्कुल आजमाई हुई है, ये नुस्खा आजमाया हुआ है। ये आपके बवासीर के मस्सों को सुखा देगी और सुखाने के बाद में झाड़ देगी, यानी कि झड़ जाएंगे आपके मस्से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों आप वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। बहुत से लोग कहते हैं कि बवासीर दोबारा से हो जाती है, तो मैं उसका भी आपको सोल्यूशन बताऊंगी, आपको कभी भी बवासीर नहीं होगी। तो चलिए इस रेमेडी के लिए हमें कौन-कौन सी सामग्री चाहिए, चलते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों इस नुस्खे को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए नवरत्न तेल। और आप सभी लोग जानते हैं ये नवरत्न तेल का जो तासीर होता है वो होता है ठंडा। और इस नवरत्न के तेल में बहुत सारी जड़ी बूटियां होती हैं। अगर मैं सारी जड़ी बूटियों का नाम लूँगी तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इसमें से हम तेल ले लेंगे करीबन आधा चम्मच। आधा चम्मच आपको नवरत्न तेल लेना है। और अब इसके बाद में दूसरी सामग्री हमें यहाँ पर चाहिए डेटॉल। डेटॉल भी आप लोग सभी लोग जानते हैं कि घाव वगैरह में यूज किया जाता है, डॉक्टर लोग भी इसको यूज करते हैं। तो आप डेटॉल का आप कितना लेंगे, बराबर क्वांटिटी आधा चम्मच। आधा चम्मच हमने यहाँ पे लिया है नवरत्न का तेल और आधा चम्मच ही आपको लेना है डेटॉल लिक्विड। तो आप ये ले लीजिए, डेटॉल ले लिया मैंने आधा चम्मच। अब इसमें हमें तीसरी सामग्री जो चाहिए वो है दोस्तों हल्दी पाउडर। अब आप सभी लोग जानते हैं कि डेटॉल होता है एंटीबायोटिक और साथ ही साथ जो ये हल्दी पाउडर होता है ये भी एंटीबायोटिक होता है। ये जो बवासीर जो बैक्टीरिया होते हैं उनको ये जड़ से ख़त्म करेगा, उनकी खुजली ख़त्म करेगा और आपकी जो बवासीर है उसको ये सुखा देगा। आप क्या करेंगे, आधा टी स्पून आप हल्दी का पाउडर ले लीजिए और इसमें डाल दीजिए। अब इन सभी सामग्रियों को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए।
मैं आपको वीडियो को लास्ट में बताऊंगी कि आप क्या करें ताकि आपको दोबारा बवासीर ना हो। तो आप क्या करें, इस तरीके से इसको आप मिक्स कर लीजिए। अब इस नुस्खे को आप तैयार करने के बाद में आपके जो बवासीर के मस्से हैं, सबसे पहले आप उन मस्सों को साफ़ करिए किसी कॉटन से। कॉटन में आप थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए या फिर डिटॉल लगा लीजिए और उससे आप साफ़ करिए अपने बवासीर के मस्सों को। और साफ़ करने के बाद में आप इस नुस्खे को यानी इस रेमेडी को उन मस्सों पर लगा दीजिए, जो बवासीर के मस्से हैं उन पर ये लगा दीजिए। इस रेमेडी को आप लगा करके इसको ऐसे ही लगा रहने दीजिए। आप पूरे दिन में करीबन पाँच से छः बार लगाइएगा। आप देखिएगा आपको इतनी जल्दी से जल्दी आराम मिलेगा कि आप खुद देखेंगे कि आपके मस्से धीरे धीरे सूखने लगे हैं। मैं ऐसा नहीं बोलूँगी कि आप पहली बार लगाएंगे तो आपके मस्से सूख जाएंगे, नहीं, आप तुरंत जब इसको लगाएंगे तो आपकी जो खुजली और जो जलन और जो दर्द होता है उसमें तुरंत आपको आराम मिलेगा। मात्र पाँच मिनट में तुरंत then there आपको आराम मिलेगा। बस आप इसको आजमा कर देखना मेरे कहने पर। और फिर इसको क्या करेंगे, आप पाँच छः बार लगाइए पूरे दिन में। आप खुद देखिए, आप इसको करीबन तीन से चार दिन तक यूज करिए, आपके जो बवासीर के मस्से हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, सूख जाएंगे और झड़ के गिर जाएंगे। दोस्तों मैं कोई भी नुस्खा गलत नहीं डालती हूँ, क्योंकि ऐसा होता है कभी-कभी किसी को जल्दी आराम मिल जाता है तो किसी को थोड़ा सा टाइम लग जाता है। ये देसी चीज़ें हैं, ये आपको नुकसान बिल्कुल नहीं करेगा, बस आप इसको ट्राई करना। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि ये जो मस्से हैं यानी बवासीर के मस्से हैं आपके जल्दी अच्छे हो जाए, तो आप खाने में दही खाइए, दही ना हो तो मट्ठा खा लीजिए। मट्ठा आपको ताज़ा, ऐसा नहीं खट्टा मट्ठा बिल्कुल नहीं लेना है, ना खट्टा दही खाना है, ताज़ा दही खाइए, ताज़ा मट्ठा पीजिए। मट्ठा का मतलब छाछ, ताज़ा छाछ पीजिएगा। आप खुद देखिएगा मात्र आपको पाँच दिन में आपकी बवासीर अच्छी हो जाएगी, मैं बोल रही हूँ, क्योंकि मेरा आजमाया वो नुस्खा है। आप बस ट्राई करना। अब आप अगर चाहते हैं कि आपको बवासीर ना हो, आप लोग शिकायत करते हैं ना कि दोबारा बवासीर हो जाती है, अगर आप चाहते हैं कि बवासीर दोबारा ना हो तो आप बस एक चीज़ करिएगा, आप कोई भी बादी चीज़ खा रहे हैं, जैसे बैगन और अरबी, कोई भी बादी चीज़ आप खा रहे हैं, उड़द की दाल, बादी चीज़ें ले रहे हैं, अगर खा रहे हैं, पहली बात तो आप इसको अवॉइड करिए, आप खाएं ना। खा भी रहे हैं बाई चांस कभी कभार आप फंस गए खा रहे हैं, तो आप उसको खाने के बाद में मेथी का पाउडर या फिर मेथी दाना खा लीजिए। सोने से पहले आप मेथी दाना का पाउडर या फिर मेथी दाना आप खा लीजिए पानी के साथ में। आप खुद देखना जो आपने बादी वाली चीज़ खाई है उसकी जो बादी की तासीर है वो ख़त्म हो जाएगी। आप बस फिर देखना आपको बवासीर नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक तब भी करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।